कि आज हमने एलेक्शन कमिशन के सामने कई मुद्धे रखे हैं इन में से दो ऐसे इशू हैं जिसके बारे मैं थोड़ी आपके साथ इसके बारे जानकारी देना चाहूँगा एक तो कल रामलीला मैदान में जो आई फुल स्टॉप N फुल स्टॉप D फुल स्टॉप I फुल स्टॉप A अलायन्स के एक मीटिंग हुई गामलीला मैदान में उसके दोरान श्री राहूल गांदी जी ने कई ऐसी बाते की जो अपने आप में बहुत अब्जिक्शनेबल है और इनकी अगर इंप्लिकेशन देखिए जो उन्होंने कहा वो और भी सीरियस है उन्होंने कहा कि ये फिक्स्ट मैच है आप सब क्रिकेट गेम के साथ फिमिलियर है फिक्स्ट मैच क्या होता है कि अंपायर भी आपका होता है और जो है ना मैच का जो नतीजा हो पहले से ही टेख कर दिया गया हुआ इन्होंने और कहा का कि सरकार ने केंद्रे सरकार ने अपने लोग बठा दिये हैं इलेक्शन कमिशन में और इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन के बगएर चुनाओ जीता नहीं जा सकता अब शीरी राहूल गांदी जी को ये पूछना चाहिए कि जब आपकी पार्टी कुछ ऐसी राज्यों में सफल रही उस समय क्या कोई अलग अलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन है थी और ये EVM का जो बात है ये कई बार कई बार उठाई जा चुकी है और election commission ने भी इसका मजाक उड़ाया है और बोला कि ये बिलकुल बेबुनियाद है and there are no there is no evidence to say कि EVM के साथ tampering हो भी सकती है बहुत-बहुत experts को भी बुला के पुछा गया है और उन्होंने जांच कि इसके बारे उसके बारे उन्होंने और कहा कि ये समीधान जो है हमारा इसके जो समीधान में जो हमारे भारतिय भाई और भेनों को जो rights मिलते हैं वो चीने जा रहे हैं और चीने जा रहे हैं का मतलब क्या है कि कि किसी ने ये कहा है किसी भारतिय जन्ता पार्टी के किसी कार्यकरता ने कहा है कि चार सो पार करने के बाद हम सविधान को ही कैंसल कर देंगे कौन से कारिय करता ने ऐसी बात की है हमें तो कोई जानकरी है नी और उनका ये पब्लिक प्लैटफॉर्म पे कहना जैसे पिछली बारी उन्होंने कहा था पिछली बारी उन्होंने कहा था कि मैं अपने official handle पे x handle पे अपने instagram पे handle पे उन्होंने मानने ये प्रधान मंतरी जी की फोटो लगा के और ये आरोप लगा है कि उन्होंने एक ऐसी statement दी है कि बलात कारियों के लिए rapist के लिए उनको बचानी के लिए मैं जान भी दे दूँगा ये कमाल की बात है एक इतना लो लेवल पुलिटिकल डिस्कॉर्स और कल कहां उन्होंने कि अभी कॉंस्टिट्यूशन समीधान उसको कैंसल कर दिया जाएगा देश जो है टुकडे टुकडे हो जाएंगे और देश में आग लग जाएगी मैं समगता हूँ उनकी फरस्ट्रेशन तो काफी हद तक हम समझ सकते हैं वह भरत जोडने यात्रा गये उनकी जो ओ अलायन्स है without basis हैं हमने एलेक्शन कमिशन के सामने ये बात रखी और हमने कहा ने उनसे कहा कि ये नोटिस वाली बात निया है इस पर तो अब सक्त कारवाई होनी चाहिए